आप सभी का मेरे वीडियो में स्वागत है। और आज के वीडियो में आपको बताने जा रही हूँ भाग्य लक्ष्मी योजना के बारे में। और जान लीजिए कि इस योजना में आपकी यदि बेटी है तो उसको आ, पैसा मिलने वाला है सरकार की ओर से। इस योजना के बारे में पूरी जानकारी मैं अपनी वीडियो में आपको दूंगी, तो वीडियो को एंड तक अच्छे से देखिएगा जिससे आपको पूरी जानकारी मिल पाए। यहाँ पर आप देख सकते हैं यूपी भाग्य लक्ष्मी योजना, तो यूपी की है, इसलिए बाकी लोग जो हैं वो कमेंट में लिखते हैं ना कि मैम हमारे यहाँ कब शुरू होगी, तो इसलिए मैं पहले ही आपको नोटिस कराए दे रही हूँ कि यहाँ पे देख लीजिए यूपी भाग्य योजना है तो यूपी में है। तो बेटी की 21 साल उम्र होने पर मिलते हैं 2 लाख रुपए, यानी कि जब 21 साल तक आपकी बेटी हो जाएगी तो 2 लाख रुपए आपको तो मिलेंगे मिलेंगे, साथ ही उसके जन्म पे भी पैसा मिलेगा और उसकी पढ़ाई के लिए निरंतर आपको पैसा मिलता रहेगा, तो पढ़ाई के लिए मिलेगा अलग से रुपया। इसी के नीचे लिखा देखिए, यूपी सरकार की ओर से शुरू की यूपी भाग्य लक्ष्मी योजना में बेटी के पैदा होने पर मां को इक्यावन सौ रुपये यानी कि पाँच हज़ार सौ रुपया और पचास हज़ार रुपये के बांड देती हैं। सरकार पचास हज़ार रुपये का बांड देती है, जो कि बेटी के 21 साल होने पर 2 लाख रुपए हो जाते हैं और वो उसे मिलते हैं। कब कब कितना पैसा पढ़ाई के लिए मिलने वाला है इसको हम आपको पूरी वीडियो में एंड तक बताएंगे। चलिए देखते हैं आगे पूरी न्यूज़। उसके पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, चैनल पे नए आए हैं, वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो वीडियो अच्छी लगे लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब तो मस्ट कर लीजिए। ऐसी इंपॉर्टेंट वीडियोज़ की जानकारी आपको पहले से पहले मिलती रहेगी। सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए, ऑल पे क्लिक कीजिए और अच्छे से अच्छी जानकारी की वीडियोस देखते रहिए। और चलिए अब मैं आपको बताऊंगी कि यहाँ पर क्या है कि उत्तर प्रदेश की योगी सरकार ने भ्रूण हत्या रोकने और प्रदेश में लिंगानुपात को कंट्रोल में करने के लिए बेटियों के लिए खास स्कीम की शुरुआत की है, जिसका नाम है भाग्य लक्ष्मी योजना। इस योजना के तहत बेटी के पैदा होने पर पेरेंट्स को आर्थिक मदद के साथ बेटी की पढ़ाई के दौरान भी मदद की जाती है। जब वो पढ़ाई कर रही होगी तो भी उसको पैसा दिया जाएगा। यह सुविधा उन लोगों के लिए है जो कि काफ़ी गरीब हैं। इसके लिए उन लोगों को कुछ शर्तों का पालन भी करना होगा, जिनको पूरा करने के बाद ही आप इस योजना का लाभ ले सकते हैं। आइए आपको भी बताते हैं कि आखिर यह योजना है क्या। यूपी सरकार ने शुरू की हुई है यह योजना। यूपी की योगी सरकार बेटियों के लिए ऐसी योजना शुरू की हुई है जो उसके जन्म से लेते ही एक्टिव हो जाती है। जैसे ही आपके यहाँ बेटी होगी आपको यहाँ पे लाभ मिलना शुरू हो जाता है और 21 साल की उम्र में मैच्योर हो जाती है। वही बीच-बीच में सरकार बेटी को पढ़ाई का खर्चा भी देती है, यानी 21 साल की बेटी आपकी जब होगी तो मैच्योर हो जाएगी, बालिग हो जाएगी और लेकिन बीच बीच में सरकार उसको पढ़ाई का भी खर्चा देती है और वहीं जन्म लेते ही माँ को बेटी के लिए इक्यावन सौ रुपये दिए जाते हैं। तो जन्म जब लेगी बेटी तभी माँ को इतना पैसा दिया जाएगा, फिर पढ़ाई के लिए बीच बीच में दिया जाएगा और 21 साल पूरा होने पे 2 लाख उसको जो है मिलेगा। अब यहाँ पे देख लीजिए यूपी सरकार ने शुरू की है यह योजना। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये मैंने लिखा हुआ है और आ, अलग से ताकि शुरुआती परवरिश यानी कि बेटी के अलग से दिए जाते हैं ताकि शुरुआती परवरिश में किसी तरह की दिक्कत ना हो। कुछ ऐसी है यूपी सरकार की भाग्य लक्ष्मी योजना। इस योजना का गरीबी रेखा के नीचे यानी बीपीएल कार्ड धारकों को ही दिया जाता है। तो यदि आप गरीबी रेखा के नीचे हैं, बीपीएल कार्ड आपका है, तभी आप इस योजना का लाभ उठा पाएंगे। और यहाँ पर बता दें कि कुछ इस तरह से मिलता है रुपयों का फ़ायदा। अब आपको यहाँ पे पता चलेगा किस प्रकार से आपको कैसे इसमें लाभ मिलने वाला है। सबसे पहले है कि बेटी का जन्म होने पर यूपी सरकार पचास हज़ार रुपये का बांड देती है। अब इस बांड में सेकंड नंबर पे लिखा है, यह बांड 21 साल बाद मैच्योर होकर 2 लाख रुपए मिल जाते हैं जो बेटी के काम आते हैं। यानी पचास हज़ार रुपये का सरकार बेटी को जन्म होने पर बांड देगी, जो 21 साल के बाद जब बेटी 21 साल की हो जाएगी तो वो 2 लाख रुपए बन जाते हैं। और जन्म के समय की बेटी की माँ को इक्यावन सौ रुपये अलग से दिए जाते हैं ताकि शुरुआती परवरिश और सेहत का ध्यान रखा जा सके। इक्यावन सौ रुपये आपको अलग से मिलेंगे और ये पचास हज़ार रुपये का जो बांड है दो लाख रुपये होकर आपको इक्कीस साल की बेटी जब होगी तब तक आपको ये मिलेगा। अब ये जो है आपका अगला पॉइंट है कि इसमें क्या है कि आ, के कक्षा छः में आने पर, यानी उसके कक्षा छः में आने पर खाते में तीन हज़ार रुपये डाले जाते हैं। फिर कक्षा आठ में पहुंचने पर पाँच हज़ार रुपये का फ़ायदा दिया जाता है। तो कक्षा आठ में जब वो आ जाएगी, कक्षा आठ में आने पर पाँच हज़ार रुपये खाते में उसके आ जाएंगे। कक्षा दस में पहुंचने पर बेटी के खाते में सात हज़ार रुपये डाले जाते हैं और कक्षा बारहवीं में आने पर आठ हज़ार रुपये का योगदान सरकार की ओर से दिया जाता है। और इसी के साथ जो है स्कूली पढ़ाई के दौरान बेटी के नाम अकाउंट में तेईस हज़ार रुपये डाले जाते हैं। मतलब कि स्कूली पढ़ाई जब बारहवीं के बाद की पढ़ाई करेगी तो तेईस हज़ार रुपये उसके खाते में भेजे जाएंगे। और चलिए आगे बात कर लेते हैं कि इन शर्तों का करना होता है पालन, कौन-कौन सी शर्तें हैं। तो यहाँ पे बता दें आपको, इसका फ़ायदा उन्हीं बेटियों को मिलेगा जिनका जन्म के बाद हुआ हो। 2006 के बाद अगर जन्म हुआ है तो आपकी बेटी को इसका लाभ मिलेगा। और बेटी के जन्म के एक महीने में भी आंगनवाड़ी केंद्र में रजिस्ट्रेशन होना ज़रूरी है, यानी कि आंगनवाड़ी केंद्र में बेटी का रजिस्ट्रेशन भी होना चाहिए। फिर है तीसरा, योजना का लाभ लेने के लिए बेटी का विवाह 18 वर्ष से पहले नहीं किया जा सकता। अगर आप 18 वर्ष से पहले विवाह करेंगे तो वो आपके लिए एक जो है पैसा भी एक तो नहीं मिलेगा, दूसरा कानूनी कार्रवाई भी हो सकती है, क्योंकि बेटी बालिग होगी तभी आप उसका विवाह कर सकते हैं। बेटी की पढ़ाई सरकारी स्कीम में होनी चाहिए, ना कि प्राइवेट स्कूल में, यानी कि सरकारी स्कूल में पढ़ाई होनी चाहिए, प्राइवेट स्कूल में नहीं। प्राइवेट स्कूल में पढ़ाएंगे तो आपको इस योजना का लाभ नहीं मिलेगा, तो सरकारी स्कूल में पढ़ाएंगे तभी इस भाग्य लक्ष्मी योजना का लाभ ये मिल पाएगा आपको। तो अच्छे से यहाँ पे पढ़ लीजिए, आप स्क्रीन पर देख लीजिए, मैंने बोलकर भी बताया है और बाकी आप यहाँ पे खुद भी पढ़ लीजिएगा। और आगे देखते हैं कि लाभार्थी का यूपी का निवासी होना अनिवार्य है। आप यूपी के होंगे तभी आपको इसका लाभ मिलेगा। केवल बीपीएल परिवार की बेटियों को ही इस योजना का लाभ दिया जाएगा। अगर आपके परिवार में बीपीएल राशन कार्ड है तभी आपकी बेटी को यह लाभ मिलेगा। परिवार की आय सालाना 2 लाख से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। 2 लाख से अधिक आपका एक वर्ष की आय नहीं होनी चाहिए सालाना। साल भर की आपकी आय के इतनी होनी चाहिए जितनी लिखी है यहाँ पे। अब सरकारी कर्मचारी को इस योजना का लाभ, यानी कि अब अगर आप सरकारी कर्मचारी हैं तो इस योजना का लाभ नहीं ले पाएंगे। सरकारी कर्मचारी को इस योजना का लाभ नहीं मिलने वाला है, नीचे साफ-साफ लिखा हुआ है। चलिए अब हम लोग बात कर लेते हैं कैसे इसको मिल, मिलेगा। हम लोगों को रजिस्ट्रेशन करवाना होगा और रजिस्ट्रेशन इस तरह से होगा। योजना में रजिस्ट्रेशन कैसे, BhagyaLakshmiYojna में रजिस्ट्रेशन कराने के लिए आपको किसी नज़दीकी कॉमन सर्विस सेंटर, सेंटर यानी ई मित्र सेंटर में जाना होगा। जन सेवा केंद्र होता है, कॉमन सर्विस सेंटर होता है, वहीं पे आपको जाना होगा। और ई मित्र होते हैं सेंटर, वो भी होता है, वहाँ पे भी आप जा सकते हैं, जिसमें आपका कोई रजिस्ट्रेशन फीस नहीं देनी पड़ती है। रजिस्ट्रेशन मुफ्त में किया जाता, ऐसा लिखा हुआ है। अब बहुत लोग कहते हैं कि फ्री में कुछ नहीं मिलता है, कमेंट में लिखते हैं। तो भाई अगर वो पचास साठ रुपये ले रहा है तो ये वो ले रहा है। मैं यहाँ पे जो न्यूज़ है, जो जानकारी है, वो आपको पढ़कर बता रही हूँ, ऐसा ही आया हुआ है। बाकी आप वहाँ जाएंगे तो आपको पता चलेगा। यहाँ साफ लिखा है कि रजिस्ट्रेशन फ़ीस नहीं देनी पड़ती, रजिस्ट्रेशन मुफ्त में किया जाता है। अगर बात डॉक्यूमेंट की करें तो रजिस्ट्रेशन कराने के लिए यूपी का निवास प्रमाण पत्र, लड़की का यानी बेटी का जन्म प्रमाण पत्र, माता पिता का आधार कार्ड, आय प्रमाण पत्र माता पिता का, घर के पते का प्रूफ, बैंक अकाउंट डिटेल आपके पास होना ज़रूरी है।
कौन कौन सी चीज़ें आपके पास हों? आपके पास यूपी का निवास प्रमाण पत्र, बेटी का जन्म प्रमाण पत्र, माता पिता का आधार कार्ड, आपका आय प्रमाण पत्र, घर के पते का प्रूफ। घर के पते का प्रूफ आपके आधार कार्ड पर ही होता है और बाकी निवास प्रमाण पत्र वो होता ही है, तो आधार कार्ड से प्रूफ हो जाएगा। बैंक अकाउंट डिटेल ये सब होना चाहिए और आप वहाँ कॉमन सर्विस सेंटर पर जाके ये रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। तो चलिए, जानकारी कैसी लगी जरूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो देखते रहिए, जानकारी प्राप्त करते रहिए।